हरे हरे महादेव। मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि N नाम के जातक एवं U नाम के जातक यदि शादी करते हैं तो इन दोनों के बीच में बनने वाला संबंध कैसा होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए, क्योंकि यह वीडियो N नाम के जातक एवं U नाम के जातक के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण एवं उपयोगी है। लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में ASTRO MANDIR को आप सब्सक्राइब कर दे एवं वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने। मित्रों, N नाम के जातक जल तत्व वाले होते हैं एवं U Naam Wale Log अग्नि तत्व वाले होते हैं। इस नाम के दोनों लोग यदि दाम्पत्य जीवन या वैवाहिक जीवन में आते हैं तो इन दोनों के बीच में बनने वाला बंधन बहुत ज़्यादा रोमांचक एवं प्रेरक होता है। मित्रों, आपको बता दें कि U नाम के जातक उधम मचाने वाले होते हैं एवं इस नाम के लोग स्वभाव से बहुत ज़्यादा अक्खर एवं वाचाल होते हैं एवं इस नाम के लोग हमेशा अपने जीवन में अलग प्रवृत्ति के होते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि इस नाम के लोग अपने जीवन में स्वतंत्र होना, आज़ाद होना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। कभी भी अपने जीवन में किसी भी व्यक्ति के अंदर रहना इस नाम के लोग पसंद नहीं करते हैं। लेकिन यदि N नाम के लोगों की बात करें तो इस नाम के लोग बहुत ज़्यादा भावुक एवं वफादार होते हैं एवं हमेशा अपने संबंध को मजबूत बनाने का प्रयास बहुत ज़्यादा करते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि N नाम के लोग बहुत ज़्यादा मजबूत एवं महत्वाकांक्षी होते हैं, लेकिन U नाम के लोग कभी-कभी अपने दाम्पत्य जीवन में बहुत ज़्यादा लापरवाही करते हैं एवं ऐसे हालात में इन दोनों को अपने दाम्पत्य जीवन में कुछ परेशानी का सामना करना होता है। मित्रों, N नाम के जातक एवं U नाम वाले जातक, इन दोनों के गुण एवं अवगुण को मिलाकर यदि इनके वैवाहिक जीवन की बात करें तो इन दोनों के बीच में बनने वाला बंधन सामान्य रूप से सही रहेगा।
तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में ASTRO MANDIR को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे अपने इष्ट देवता का नाम कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद।